हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे MIL Hindi जिन्होंने लिया होगा, जो भी बच्चे MIL Hindi वाले हैं और फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले, तो उन्हीं के सिलेबस में एक है जो कि हिंदी व्याकरण में आप देखेंगे कि nibandh lekhan यानी ऐसे राइटिंग कैसे किया जाता है, उन्हीं चीज़ों को आज देखेंगे और उसी को समझने का प्रयास करेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे nibandh lekhan क्या है, उस चीज़ को देखेंगे। फिर nibandh lekhan में हम लोग जब करते हैं तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, तीसरी बात है उसके कौन-कौन से अंग होते हैं, ये तमाम चीज़ों को हम लोग देख लेंगे। तो चलिए उन्हीं चीज़ों को देखते और समझते हैं। निबंध एक गद्य रचना होती है जिसमें हम किसी भी विषय का वर्णन करते हैं। जैसे मान लीजिए आपने बचपन में लिखा हो गाय पर निबंध लिखो, विद्यालय पर निबंध लिखो, या फिर किसी भी अन्य गांव पर निबंध लिखो, या बेरोजगारी पर निबंध लिखो, ये जो लिखे थे ना, तो वही चीज़ है कि निबंध जब भी हम लोग लिखते हैं वो गद्य रूप में होता है और जिसमें हम लोग किसी भी विषय के बारे में वर्णन या चर्चा करते हैं। निबंध दो शब्द से मिलकर बना है, नी और बंध, जिसका अर्थ होता है बच्चों अच्छी तरह से बांधना। नी का मतलब होता है अच्छी तरह से और बंध का मतलब होता है बांधना, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है निबंध का मतलब होता है कि शब्दों को अच्छी तरीके से पिरोना यानी कि बांधना, उसी को निबंध बोलते हैं, ठीक है। निबंध लिखते समय क्या-क्या बातों को ध्यान में रखना चाहिए, अब उन चीज़ों को देखिए। पहली बात ये है कि निबंध के विषय वस्तु का संपूर्ण ज्ञान होना चाहिए। यानी मान लीजिए आपने विद्यालय का निबंध लिखना है, यानी विद्यालय पे निबंध लिखना है, तो विद्यालय के बारे में आपको जानना चाहिए कि विद्यालय में आखिर क्या होता है, विद्यालय में कितने टीचर हैं, कितने शिक्षक पढ़ाते हैं आपको, कौन-कौन से विषय पढ़ाया जाता है, विद्यालय में बैठने के लिए आपके लिए क्या व्यवस्था है, पानी पीने के लिए क्या व्यवस्था है, ये तमाम चीज़ों के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। आपका विद्यालय कैसा है, कहाँ है, घर से कितना दूरी पर है, ये सब अगर बात जानते हैं तभी आप निबंध लिखें। यानी कि कोई भी चीज़ के बारे में, कोई भी विषय वस्तु के बारे में आप जब निबंध लिखें तो उसके बारे में संपूर्ण ज्ञान आपके पास होनी चाहिए। दूसरी, निबंध की भाषा सरल हो, यानी निबंध लिख रहे हैं हिंदी में तो हिंदी में ही लिखिए ना, उसमें अंग्रेजी या कोई अन्य भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। हिंदी जब आप लिए तो हिंदी लिखने का प्रयास करें। उसके बाद उसमें भाषा भी सरल हो, उसमें क्लिष्ट भाषा का प्रयोग नहीं, ऐसे भाषा का प्रयोग नहीं कीजिए जो कि अन्य सभी लोगों को समझ में ना आए। ऐसी भाषा का प्रयोग होनी चाहिए जिसमें सभी बात और सभी लोगों को सारी बातें समझ में आए। उसके बाद निबंध लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि विचारों का पुनरावृत्ति ना हो। यानी कि देखिए जब आप निबंध लिखें ना तो उसमें विचारों का पुनरावृत्ति का मतलब होता है कि दोहरा, यानी कि रिपीटेशन नहीं होना चाहिए। यानी कि आपने कोई भी लिखा है कि गाय हमारी जो है माता है, या फिर कुछ भी आपने लिखा कि गाय हमारी चौपाई, मतलब गाय के चार पैर होते हैं, तो यही चीज़ आप फिर दो बार तीन बार अपने निबंध में लिख रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। निबंध में जो चीज़ एक बार लिख दिए उसको फिर से नहीं लिखना है, यानी कि पुनरावृत्ति नहीं करना है, यानी दोहराना नहीं है बातों को, ये बात ध्यान में रखिएगा। निबंध लिखते समय छोटे-छोटे वाक्यों का प्रयोग होना चाहिए, यानी छोटे-छोटे वाक्यों में ही अपने निबंध को पूरा करें या लिखने का कार्य करें, यही होता है निबंध की विशेषता। उसके बाद आ जाइए निबंध के अंग कौन-कौन होते हैं, यानी कि इसके कौन-कौन से पार्ट हैं निबंध के। पहला होता है शीर्षक, उसके बाद होता है प्रस्तावना, उसके बाद होता है विस्तार, उसके बाद है उपसंहार। यानी शीर्षक क्या होता है, शीर्षक को टाइटल बोलते हैं। शीर्षक का मतलब होता है, मान लीजिए आपने गाय पर निबंध लिखना है तो वहाँ आप जब निबंध लिखिएगा तो गाय पर एक लेख लिखे, आपको क्वेश्चन में दिया है तो गाय पर निबंध आपको लिखना है तो इसको एक शीर्षक में लिखिएगा गाय पर निबंध। उसके बाद इसी को बोला जाता है टाइटल। यानी निबंध लिखते समय निबंध का एक शीर्षक होना आवश्यक है, यानी एक टाइटल होना आवश्यक है। यानी जो आप ऊपर में लिखते हैं, जैसे कि मान लीजिए गाय पर लेख लिखना है तो गाय पर निबंध आपने ऊपर में लिखा, तो ये हो गया क्या, इसका शीर्षक हो गया कि आप गाय पर निबंध लिखने जा रहे हैं। तो इसी तरह से आपको एक शीर्षक पर लिखना है। प्रस्तावना वो होता है जो कि इंट्रोडक्शन इसको इंग्लिश में बोलते हैं, इसका मतलब होता है, या भूमिका भी इसको बोल सकते हैं। प्रस्तावना वो होता है जिसमें सामान्य जानकारी, जिस विषय के बारे में आप लिख रहे हैं उसकी सामान्य जानकारी इसमें दी जाती है। तो निबंध का सबसे सर्वश्रेष्ठ यानी श्रेष्ठ प्रस्तावना ही होता है। निबंध का सबसे ऊपरी भाग भी इसे बोला जाता है, यानी कि सबसे ऊपर में जब निबंध लिखिएगा ना तो प्रस-, तो प्रस्तावना को ही लिखा जाता है। ये बात ध्यान में रखना है आपको। इतनी चीज़ें समझ गए होंगे। अब आ जाइए अगली चीज़ को देखिए कि क्या होता है। और भी और भी देखिए इसमें होता है विस्तार। विस्तार का मतलब होता है निबंध का विस्तार, यानी कि निबंध को जो है अब कितने बाट भागों में बांटना है। तो देखिए पहले निबंध आपने लिखना शुरू किया, उसमें आपने एक टाइटल लिखा, उसके बाद आपने यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिखा, उसके बाद इसका विस्तार करेंगे। तीन से चार पैराग्राफ में आप विस्तार कीजिए, अलग-अलग पैराग्राफ लिखिए और उसमें विस्तार इसको दे दीजिए, तो उसी को बोला जाता है विस्तार। यानी कि निबंध लिखते समय तीन से चार अनुच्छेदों में होना चाहिए, यानी कि इसका विस्तार होना चाहिए। उसके बाद देखिए उपसंहार, इस निबंध के सबसे अंत में उपसंहार लिखा जाता है, जिसमें आप बताते हैं कि इसमें क्या सही है क्या गलत है, निष्कर्ष के रूप में जो आप लिखते हैं उसी को उपसंहार बोला जाता है। ठीक है, इतनी बातें ध्यान में रखने योग्य है और इसको याद रखेंगे आप। उसके बाद देखिए निबंध की प्रमुख शैलियाँ कौन-कौन है, यानी कि निबंध कौन-कौन सी शैलियों में लिखी जाती है उनको देखिए। एक होता है वर्णनात्मक निबंध, जिसमें वर्णन किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपको बोला कि आप अपने विद्यालय के बारे में लिखिए, तो आपने अपने विद्यालय के बारे में दो से तीन पेज में आपने उसका वर्णन किया कि आपके विद्यालय में क्या अच्छा है, क्या ख़राब है, क्या चीज़ वहाँ अच्छा लगता है, कौन से टीचर आपको क्या पढ़ाते हैं, कितने टीचर हैं, कितने बच्चे हैं, कितने मतलब आपके टीचर का मतलब पढ़ाने का तरीका कैसा है, आपके समझने का तरीका क्या है, आपके अगल-बगल में खेलने का मैदान क्या है, ये सब अगर लिखते हैं और वो वर्णन अगर करते हैं तो उसको वर्णनात्मक निबंध बोलते हैं। एक होता है विचारात्मक निबंध। विचारात्मक निबंध उसे बोलते हैं ना जिसमें विचार के आधार पर आप लिखते हैं, यानी कि अपने सोच के आधार पर, आपके दिमाग में जो जो सोच चलता है ना, यानी आप जो सोच पाते हैं ना उसी के आधार पर जो चीज़ लिखते हैं उसको विचारात्मक निबंध बोलते हैं। उसके बाद देखिए एक होता है भावात्मक। भावात्मक मतलब अपने भावों को प्रकट करने वाला निबंध, वैसा निबंध जिसमें अपने भावों को आप प्रकट करते हैं उसको भावात्मक निबंध बोलते हैं। एक होता है साहित्य साहित्यिक और आलोचनात्मक। आलोचनात्मक निबंध, यानी कि इसमें आलोचना करते हैं। किसी भी चीज़ की आलोचना का अर्थ होता है बच्चों, उसमें केवल बुराइयों नहीं, उसमें गुण और दोष दोनों का वर्णन आप करते हैं, उसी को आलोचना बोला जाता है। तो उसी तरह आप किसी भी साहित्य के बारे में कोई निबंध लिखेंगे तो उसमें गुण और दोष, यानी कि उसमें क्या अच्छाई है और क्या बुराई है, इन दोनों ही चीज़ों का आप जब आलोचना करते हैं तो उसको बोलते हैं आलोचनात्मक निबंध। समझे, इतनी चीज़ें हो गई। और आज ये अब एक चीज़ और आपको पढ़ा देते हैं, निबंध से संबंधित जो बातें थी वो बता दिए। अब देखिए एक होता है क्या अधोलिखित अधोलिखित गद्यांश, जो कि आपके सिलेबस में अधोलिखित गद्यांश, गद्यांश मतलब गद्यांश में क्या होगा बच्चों, तो इसमें ये होगा ना कि आपको बता देते, देखिए अगर हमने गलत भी लिखा हो तो इसको माफ़ कीजिएगा और चलिए देखते रहिएगा। तो अधोलिखित गद्यांश में एक पैराग्राफ आपको दे देगा, समझे, और एक पैराग्राफ में मान लीजिए कि मेरा गांव कहीं भी है तो मेरा गांव फलने जगह है, उसके बाद मैं इस राज्य का निवासी हूँ, हमारा ये है वो है, हमारा दोस्त, मतलब बहुत तरह की चीज़ें लिखी रही। अधोलिखित का मतलब होता है जिसको आपने कभी पढ़ा ही नहीं है, ऐसा अपठित जिसको बोलते हैं। अपठित गद्यांश में आपको जो आपने अभी तक नहीं पढ़ा है वैसी चीज़ों का उसमें दिया जाएगा एक पैराग्राफ में, और उसी के ऊपर आपको उत्तर लिखना होगा। और उससे संबंधित आपको दो, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन दे दिए जाएंगे, उसका आपको उत्तर लिखना होगा। तो ये जो गद्यांश वाला पोर्शन होता है ना, यहाँ पर आप पूरा नंबर ले आइएगा, क्योंकि जितना क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा ना उसका आंसर भी आपके गद्यांश, गद्यांश में ही दिया रहता है, जो कि आपने पढ़ा होगा। अपठित गद्यांश जिसको बोलते हैं, एक पैराग्राफ दे दिया जाता है और उसी का आपको क्वेश्चन आंसर लिखने के लिए, ढूंढने के लिए दे दिया जाता है। तो ये चीज़ भी आपके सिलेबस में मेंशन है, तो इसको इसी तरह आप कर लीजिएगा, जो आपके पास क्वेश्चन आएगा उसके हिसाब से आप कर लीजिएगा। देखिए nibandh lekhan में आपसे ये नहीं पूछेगा nibandh lekhan क्या है नहीं है, वो सब नहीं। आपसे हो सकता है किसी भी विषय वस्तु पर निबंध लिखने दे दे। तो जैसे कि कुछ विषय वस्तु जैसे कि आप ध्यान में रखिएगा, बेरोजगारी पर निबंध लिखें, आपसे हो सकता है बेरोजगारी दे दे। उसके बाद देखिए हो सकता है कि आपसे इस ये महिला सशक्तिकरण दे दे, महिला सशक्तिकरण। तो ये सब चीज़ पर आपको हो सकता है कि निबंध लिखने दे, लेकिन ऐसा ही दिया जाएगा जो आप जानते होंगे, ऐसा नहीं दिया जाएगा जिसको आप नहीं जानते होंगे। तो इन चीज़ों को भी आप तैयार रखिएगा, चूँकि हो सकता है छोटी मोटी चीज़ें दी जाती है और उसको एक पेज डेढ़ पेज में आप लिख के ज़रूर आइएगा, छोड़ के मत आइएगा। ऐसा मत समझिएगा कि छोड़ देंगे तो आपको नंबर मिलेगा, नहीं मिलने वाला है। निबंध में यही चीज़ है, इसके मेन कंसेप्ट को हम पता बता दिए, और इसके अलावा कुछ निबंध आता है तो उसको आप कर सकते हो, उसको कोई बताएगा क्या, आप तो खुद भी आप टेंथ है, इलेवन ट्वेल्थ इसमें भी आपने किया है, तो अभी आप कर लीजिएगा, इसमें कोई बड़ी चीज़ें हैं नहीं, ठीक है। अपठित गद्यांश को भी ध्यान में रखिएगा, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन दिया जाता है उसी गद्यांश से रिलेटेड होगा, उसी में खोजना है आपको। पहले क्वेश्चन को पढ़िएगा, फिर गद्यांश को पढ़िएगा और फिर उत्तर दीजिएगा, ठीक है। इतनी बातें ध्यान में रखिएगा तो आपका पूरा का पूरा खत्म हो गया निबंध वाला सेक्शन। अब आ जाइए अगले में हम लोग देख लेंगे sanchepan और कुछ और चीज़ें जो ग्रामर की बची हैं तो उसको करा देंगे, बाकी पूरा करा दिए हैं ग्रामर। उसके अलावा एक दो चीज़ें जो मेन मेन है उसको मैराथन में ख़त्म करा के आपको एक जनवरी से पहले ये हिंदी का ख़त्म हो जाएगा। और इसी तरह देखिए मैराथन बनाने में थोड़ी समय लगती है, और लगती है तो उसके लिए थोड़ा वेट आपको करना होगा, पहले से आप तैयारी करने के लिए तैयार होते नहीं है और अंतिम अंतिम समय में आपको सब चीज़ चाहिए तो सब चीज़ तुरंत नहीं मिलता है बच्चों। उसके लिए हमें भी अपना तैयारी करने के लिए पीपीटी बनाना पड़ता है, उसकी तैयारी हमें भी करनी पड़ती है। तो ऐसे नहीं होता है कि एकाएक आपको मिलेगा, लेकिन हाँ भरोसा रखिए हर एक सब्जेक्ट का जब बोल दिए करा ही देंगे। एक जनवरी तक आपका मैराथन ही अब आएगा, तो आप एक एक करके देखते जाइएगा। और चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।